अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ अरबी के पत्ते के पकोड़े, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं खाने में। मैंने तो इसको फ़र्स्ट टाइम बनाया था। फ़र्स्ट टाइम में इतने ज़्यादा टेस्टी लग रहे थे खाने में, मैं तो इसको दोबारा बनाना चाहूँगी। आप सभी को तो ये रेसिपी पता ही है, मगर मैं आज आप लोगों को अपने तरीके से, अपने स्टाइल से बना के इसको बताऊँगी, क्योंकि मैंने पहली बार बनाया हुआ था और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने थे। बहुत आसान है इसको बनाना। तो चलिए, मैंने यहाँ पे ना कुछ अरबी के पत्ते ले लिए। मैं मार्केट गई थी तो मुझे ये पत्ते दिख गए थे अरबी के, क्योंकि मुझे बहुत दिन से मन था कि इसके पकौड़े बनाया जाए और आप लोगों के साथ भी रेसिपी शेयर कर ली जाए। तो यहाँ पे ना अरबी के पकौड़े पत्तों को मैंने अच्छे से धो लिया है। धोने के बाद ना तो यहाँ पे रख लेंगे पत्तों को साइड में। एक बॉयल में हम यहाँ पे ना मसाला बना लेंगे। मसाला बनाने के लिए दो कप मैंने यहाँ पे बेसन लिया है। छोटे से कप है, आप चाहे तो बड़ा एक कप भी डाल सकते हैं। उसके बाद आधा चम्मच नमक डाल लेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल लेंगे और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल लेंगे और इसमें हो जाएगा आधा चम्मच जीरा पाउडर। और आप ये सब मसाले स्किप भी कर सकते हैं, आपको पसंद नहीं है तो। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच आमचूर चाट मसाला और आधा चम्मच इसमें आमचूर पाउडर जाएगा। सारे मसाले मैंने थोड़े थोड़े डाले हुए। उसके बाद मैंने इसमें डाला था वाइट तिल, थोड़ी सी मैंने कम डाली थी, आप थोड़ा सा इसमें ज़्यादा भी डाल सकते हैं। उसके बाद लास्ट में मैंने डाला था एक चम्मच चावल का आटा। आप चाहे तो ना कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं, चावल का आटा नहीं है आपके पास तो तो थोड़ा सा एक चम्मच डालें, क्योंकि ना जो पकौड़े अरबी के एकदम क्रिस्पी बनेंगे, तो इसमें ज़रूर डाल के बनाना। तो यहाँ पे ना इसका थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक अच्छा सा थिक सा पेस्ट बना लेंगे। ज़्यादा पेस्ट ना पतला नहीं करना है, क्योंकि हमें इस पत्ते पे लगाना है। तो यहाँ पे मसाले को रख लूँगी साइड में, जो एक अरबी का पत्ता ले लेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं अरबी के पत्ते को सीधे से नहीं लगाना है, उल्टे में हमें मसाला लगाना है। मसाला लगाने से पहले यहाँ पे जो अरबी के पत्तों पे डंठल होती है वो हमें निकाल लेना है, नहीं तो अच्छे से फोल्ड नहीं होंगे, फटने लगेंगे। तो यहाँ पे ना मैंने क्या किया था, ये उल्टा करके काट रही थी, तो ये बहुत संभाल के काटना है, नहीं तो पूरा पत्ता फट जाएगा। तो आप लोगों को मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर देना, शेयर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो यहाँ पे ना मैंने पत्ते के डंठल स्लो स्लो ही सारे काट लिए। आपको काटने में दिक्कत हो रही है तो आप इसको सिर्फ छाट सकते हैं चाकू से, वो भी पतला हो जाएगा। सिर्फ हमें इसको दबा के ये कर लेना है, क्योंकि पत्ता ये सीधा फोल्ड हो। तो यहाँ पे ना ये स्लो स्लो ही मैंने पत्ते के सारे डंठल निकाले, देख सकते हैं कितने जल्दी फट जा रहे थे। तो यहाँ पे मुझे बहुत ही ज़्यादा ध्यान रख के इसके डंठल निकालने पड़े। तो ऐसे ही करके मैंने यहाँ पे ना सारे पत्तों के डंठल निकाल लिए, देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमारे डंठल निकल गए थे।
तो यहाँ पे ना ऐसे ही करके सारे पत्तों के डंठल निकाल लिए और निकालने के बाद अब इसको रख लेंगे साइड में और एक पत्ता लेंगे और पत्ते को ना हमें यहाँ पे सीधा नहीं लगाना है, उल्टा लगाना है मसाला। तो यहाँ पे आपको खास ध्यान रखना है, सीधा लगाएँगे तो मसाला इसके ऊपर थोड़ा भी नहीं लगेगा। तो इसकी ऊपर की स्किन है ना, वो एकदम स्मूथ और ये रहती शाइनिंग तो मसाला अच्छे से नहीं लग पाता है। तो यहाँ पे मसाला हमें ना चारों तरफ़ लगाना है, एक तरफ़ भी हमें नहीं छोड़ना है पत्ते को, नहीं तो सिंपल सा पत्ता खा रहे ऐसे लगेगा। तो फ़र्स्ट लेयर में बहुत ही पतली लगा रही हूँ, गाढ़ी नहीं लगाएँगे, नहीं तो पत्ता ना फोल्ड होते होते ही एकदम वज़न हो जाएगा पेस्ट से। तो यहाँ पे पहली लेयर थोड़ी सी हम पतली रखेंगे और यहाँ पे आप दूसरा पत्ता देख सकते हैं। पत्ता जैसा भी हो फटा टूटा, मगर हमें यहाँ पे लेयर बराबर बनानी है। तो यहाँ पे ना दूसरे पत्ते को रख के मैंने एक साइड से इसको भी ज़्यादा ज़्यादा मसाला लगा लिया है। तो यहाँ पे दूसरे पत्ते को आप ज़्यादा लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे ना एक पत्ते में कम ही मसाला लगा रही हूँ, कम लगाएँगे तो बेसन थोड़ा सा कम लगेगा। तो यहाँ पे ना तीसरा वाला पत्ता भी मैंने रख लिया है। रखने के बाद ना इसको भी हम इसे अच्छे से ना बेसन लगा लेंगे, जब हमने बेसन का घोल बनाया होता। पत्ते को चारों तरफ़ से लगा लेना है बेसन, इसमें जो सारा मसाले का टेस्ट भी अच्छा आएगा और एकदम पकौड़े हमारे टेस्ट लगेंगे खाने में। तो यहाँ पे ना अच्छे से इसी तरह से हमें चारों पत्तों को ना मसाला लगा लेना है। मैं यहाँ पे ना चार तो यहाँ पे मैंने तीन पत्ते की लेयर लगा ली है। लगाने के बाद ना हमें इसको ए, एक साइड से भी फोल्ड करना है और ये चारों तरफ़ से हमें फोल्ड करना है। इसे फोल्ड करने के बाद इसको बेसन लगाते जाना है। तो यहाँ पे आप तीन ही पत्ते की लेयर बनाए क्योंकि ना और भी आप फोल्ड करेंगे ना तो दो तीन लेयर इसकी बन जाएगी। तो यहाँ पे ना मैं दूसरा वाला साइड से भी इसको बेसन लगा लिया है और इस तरह से हमें फोल्ड कर करके बेसन लगाना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सीधे तरफ़ जल्दी नहीं लग रहा था बेसन तो मैंने ऐसे ऐसे करके लगा लिया है। लगाने के बाद ना इस तरह से हमें फोल्ड कर करके लगा लेनी है। तो यहाँ पे मैंने सारे पत्ते पे बेसन लगा लिए। अब हमें इसको गोल करके फोल्ड कर लेना है। बहुत ही अच्छे से गोल हो जाता है, मगर पत्ते की पहली लेयर और सेकेंड लेयर जो आप बराबर लगा लेंगे ना तो एकदम बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पे ना नीचे से ना जो मैं पत्ता डंठल काट रही थी, थोड़ा सा फट गया था, मगर यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छा सा रोल बन गया था, रोल बन गया था। तो अभी हम इसको रख लेंगे साइड में। तो दो मैंने रोल बनाए हुए थे, तो दूसरे वाला रोल भी हमें फटाफट से बना लेंगे। तो यहाँ पे तीन पत्ते और बचे हुए हैं, तीन ही पत्ते की लेयर मैं बनाऊँगी। तो यहाँ पे तीसरी रोल भी मैंने बना लिया है, तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से। अब बारी है इसको स्टीम करने की। स्टे स्टीम करने के लिए ना ही मैं कुछ स्टीमर करूँगी, ना ही कुछ, सिंपल सा हमें जो पैन में रख के इसको स्टीम कर लेंगे फटाफट से। तो यहाँ पे ना थोड़ा सा पैन में मैंने पानी डाल दिया, स्टैंड रख लेंगे और एक पतला सा प्लेट ले लेंगे। प्लेट में रख के हमें इसको स्टीम कर लेंगे। सिर्फ पाँच से दस छः मिनट में स्टीम हो जाएगा, बहुत ही अच्छे से अंदर से भी पक जाएगा। तो यहाँ पे मैं इसको पाँच मिनट के बाद आप लोगों को बताती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पाँच मिनट हो गया है और बहुत ही अच्छे से स्टीम हो गए थे। अभी अभी इसको निकाल लेना है। तो आप इसको स्लोली निकालना, नहीं तो इस तरह से फट सकता है। तो यहाँ पे ना गरम गरम था और हमें इसको निकालना था तो इसीलिए मैं यहाँ पे हाथों से ही इसको पकड़ के निकाल रही हूँ। तो आप देख सकते हैं हमारे पत्ते बहुत ही अच्छे से स्टीम हो गए थे। तो हमें इसको निकाल लेना है। निकालने के बाद ना थोड़ा सा हमें इसको ठंडा होने के लिए रख लेना है। तो यहाँ पे पत्ते बहुत ही अच्छे से ठंडे हो गए थे। तो आप दिखा दूँ मैं आप लोगों को कितने ठंडे हो गए थे। गरम गरम काटेंगे तो ये टूट सकते हैं, इसीलिए हमें आप पूरा ठंडा करके इसको काट लेना है। तो अभी बारी है इसको काटने की, जो इसके साइड के एजेस है हमें निकाल भी सकते हैं या आप रख के भी फ्राई कर सकते हैं। घर में खा रहे हैं तो फटाफट से इसको रख के फ्राई कर लें, क्योंकि ये जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं पकौड़े, रुकने का मन ही नहीं करता है। तो यहाँ पे ना इसको इस तरह से गोल गोल पीसेस में काट लेंगे। बहुत ही आराम से गोल पीसेस हो जाएँगे, पत्ता एकदम सॉफ्ट हो रहता है तो आपको काटने में दिक्कत नहीं होगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे गोल गोल करके एकदम परफेक्ट शेप में काट लिया है। जैसे भी बने टूटे फूटे आपके घर में, आपको खाना ही है, उसको फेंकना नहीं है या तो सजा के रखना तो नहीं है। तो यहाँ पे आप जैसे शेप में उसको बनाना चाहते हैं उस शेप पे आप उसको काट सकते हैं। तो यहाँ पे ना मैंने इस तरह से गोल गोल करके काट लिया है। काटने के बाद आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट बने थे, जैसे हमें चाहिए होगा तो वैसे ही बने थे। थोड़ा सा मैंने पत्ते की लेयर कम रखी थी तो यहाँ पे एकदम अच्छे से गोल नहीं हो पाए थे। तो यहाँ पे मैंने तेल को भी गरम कर लिया था, अच्छे से गरम हो गया था। गरम गरम ही तेल होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने सारे जो अरबी के जो रोल बनाए हुए थे वो हमें काट के इसमें डाल लेनी है। डालने के बाद देख सकते हैं मैंने यहाँ पर फ्लेम हाई रखी हुई थी गैस की, तो उसको लो कर लेंगे डालने के बाद, क्योंकि हमें एकदम क्रिस्पी करना है पकौड़ों को। तो ये आराम से क्रिस्पी हो जाएंगे। या आप हाई पे रख के फ्राई करो या लो फ्लेम में, जो थोड़ा सा इसका जो अंदर का बेसन है वो भी क्रिस्पी हो जाए, इसलिए मैंने यहाँ पे लो फ्लेम करके इसको फ्राई कर लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अच्छे से फ्राई हो चुके हैं एक साइड, हमें इसको दूसरी साइड भी फ्राई कर लेनी है। तो यहाँ पे इसको फटाफट से पलटते हैं, पलट के फटाफट तो यहाँ पे अरबी के पकौड़ों को ना अच्छे से पलटते हुए पका लेंगे। ये अरबी के पत्ते की एक की बुरी बात है कि जब भी हमें अरबी का पत्ता लाते हैं या सब्ज़ी वगैरह आप बना रहे हैं, पूरी सब्ज़ी ख़राब हो सकती है। तो यहाँ पे आपको ना ध्यान रख के बनाना है। जब भी अरबी का पत्ते की सब्ज़ी बना रहे हैं, थोड़ी सी इसमें इमली डालना कि कोई कोई पत्ता ना खुजली होती है पत्ते से गले में जाने के बाद। तो यहाँ पे ना मुझे एक ही बात का डर था कि ये पत्ते ना खुजली वाले ना हो। तो यहाँ पे हमारे टेस्टी से पकौड़े बन के तैयार है। अब हमें इसको निकाल लेना है। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी लग रहे थे दिखने में। तो चलिए अब इसको निकाल लेते हैं। ऐसे करके मैंने सारे पकौड़े बना लिए थे। अब बारी है इसको प्लेट में सर्व करने की। और एक कमी है इसमें चाय की, चाय भी बन जाएगी तो फटाफट से हम इसको एंजॉय करेंगे। तो आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर देना, शेयर कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।